बच्चों, आज मैं आप लोग के लिए Economics का चैप्टर थ्री मुद्रा बचत एवं साख का top twenty VVI objective question देखने वाले हैं। न्यू व्यूअर Subscribe कर लें जिनसे उन्हें लेटेस्ट वीडियो प्राप्त होते रहे, और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये कैसा लग रहा है, आपको पहले से कितने नंबर सही आते थे। चलिए इसी के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, विनिमय की प्रारंभिक अवस्था में मनुष्य का व्यापार किस पर आधारित था? विनिमय मतलब कहने का मतलब है कि, कि आदान प्रदान, एक चीज दूसरी चीज को लेना। तो सबसे पहले तो शायद वस्तु विनिमय प्रणाली ही था। तो आपका पहला का राइट आंसर हो जाएगा ए, वस्तु विनिमय प्रणाली। पहले था वस्तु से बदले वस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड नंबर में, मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती हो। मुद्रा की यह परिभाषा किसने दी है? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, हार्टले ब्रदर्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर में है, मुद्रा की वैधानिक परिभाषा किसने दी है? तो तीन का आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, प्रोफेसर नेप ने। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर में है, मुद्रा के प्रमुख कार्य हैं। तो मुद्रा का तो भाई प्रमुख कार्य है विनिमय की माध्यम, सही बात है। मूल का मापांक, ये भी ठीक है। मूल का संचय, ये भी सही है, अर्थात इनमें से सभी। चार का आपका राइट आंसर डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पांच नंबर, निम्न में विधि ग्रह मुद्रा कौन है? तो पांच का आपका राइट आंसर हो जाएगा विधि ग्रह मुद्रा जो है ये आगे भी पढ़ने के है, नोट और सिक्के हैं। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, नोट और सिक्के। नेक्स्ट क्वेश्चन छह नंबर में है, विनिमय का सर्वोत्तम माध्यम है। तो छह का आपका राइट आंसर हो जाएगा ये मुद्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा का वह धुरी जिसके चारों ओर अर्थ विज्ञान घूमता है, यह किस अर्थशास्त्री का कथन है? तो सात का आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, मार्शल। नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर में है, निम्न में किस मुद्रा में वहनीयता अधिक होती है? तो आठ का आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, पत्र मुद्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर में है, हमारे देश में किस मुद्रा को वैधानिक मान्यता प्राप्त है? तो ये तो आपका ये वैधानिक मुद्रा जो है हम लोग देखते हैं बैंक जाकर के चेक को भजाते हैं, तो नौ का आपका राइट आंसर डी हो जाएगा चेक। नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर में है, मुद्रा के प्रयोग से किसको लाभ हुआ है? तो ये तो उपभोक्ता और उत्पादक दोनों को लाभ हुआ है, तो दस का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर में है, मुद्रा के प्रमुख प्रयोग से किसको प्रोत्साहन मिला है? तो ग्यारह का आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये बचत सही है, पूंजी निर्माण ये भी ठीक है, ऋण को लेन देन के लिए भी बहुत अच्छा है, तो अर्थात इनमें से सभी ग्यारह का डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर में है, पूंजी का निर्माण होता है, तो बारह का आपका राइट आंसर होगा पूंजी का निर्माण बचत से होता है, बचत करिएगा तो आपका पूंजी बढ़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर में साख का क्या अर्थ है? तो साख का अर्थ जो है ये ऋण लौटाने की क्षमता और विश्वास, ये दोनों है साख का मतलब। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर में है साख का प्रयोग होता है, तो साख का जो प्रयोग होता है उपभोग के लिए भी होता है और विनियोग के लिए भी होता है। इसका आपका राइट आंसर होगा दोनों के लिए, सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर में है व्यवसायिक बैंकों द्वारा दिए जाने वाले ऋण को कहते हैं, तो पंद्रह का आपका राइट आंसर हो जाएगा ये साख मुद्रा भी कहते हैं और बैंक मुद्रा भी कहते हैं, तो ये आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। बहुत कंफ्यूजन आप लोग को इसमें हो गया होगा, समझ रहे हैं बात को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इससे आपको सीखने का मौका मिल रहा है। सोलह नंबर में है एक रुपये का नोट किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो सोलह का आपका राइट आंसर हो जाएगा एक, केंद्र सरकार द्वारा एक रुपये का नोट जारी किया जाता है। देखिएगा एक रुपये के नोट का गवर्नर का साइन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर में है दो रुपये, पाँच रुपये एवं दस रुपये का नोट जारी किया जाता है, ये किसके द्वारा किया जाता है? तो सत्रह का आपका राइट आंसर हो जाएगा ये तो रिजर्व बैंक में जो गवर्नर रहता है उनके द्वारा किया जाता है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा, सी हो जाएगा इसका आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर में है किस धातु का उपयोग मुद्रा के रूप सर्वाधिक हुआ है? तो अठारह का आपका राइट आंसर ये सबसे ज्यादा पीतल का उपयोग हुआ है। आज भी देखिएगा पांच के सिक्के का पीतल से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर में है प्लास्टिक मुद्रा क्या है? तो ये प्लास्टिक मुद्रा जो है ये आपका अभी हम लोग एटीएम का जो यूज करते हैं, तो उन्नीस का आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन इसी के साथ आज का टॉप ट्वेंटी वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन समाप्त होता है। न्यू व्यूअर Subscribe इसे जरूर करें जिनसे उन्हें लेटेस्ट वीडियो मिलते रहे, और Like Share करना ना भूलें। चलिए लास्ट क्वेश्चन दे रखा है, मनुष्य के सभी आविष्कारों में मुद्रा का आविष्कार एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। मुद्रा के संदर्भ में यह कथन किसका है? तो बीस का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, क्राउथर। इसी के साथ आज ये समाप्त होता है। कल फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट सब्जेक्ट और नेक्स्ट लेसन के साथ। आज के लिए धन्यवाद।